सर्चों में अगर हम समय सामय की गती विदियों की चर्चा करें तो एक अगेती फसल जो किसान भाई सितंबर में लगाते हैं वो अभी पकने की अवस्ता में उसमें फलियां पूरी बन चुकी होगी और आम तोर पर जब बादलवाई का मौसम होता है तो उसमें जो सर्चों का तेला है उसकी समस्चा आती है तो तेले के रोकताम के लिए किसान भाईयों को चाहिए कि वो मेला थियों 30 इसी का 500 मिली लिटर पर प्रती एकड़ 200 से 300 मिली लिटर पानी में गोल बनाकर छेड़काओ करें दूसरी हम बात करेंगे समय पर किसानों द्वारा बीजी गई सर् किसान भाई करते हैं अगर आप की पास एक ही सिचाइउ उपलब्द हैं तो आप 60-70 दिन की फ़सलपर किसान भाई कर सकते हैं अगर पास 2 सब्सक्राथ इसाले बाद समय बिजाएaltet'. तनागलन की बीमारे का प्रकॉप इसी समय शुरू होता है तो सफेद रोली का प्रकौप आमतोर पर 50-60 दिन की फसल पर शुरू होता है और उसमें किसान भाई खेत में जाएं और खेत के पत्ते के निचले हिसे पर देखें अगर 10 पत्तों पर एक पर भी रुई नुमा धब्बे अगर दिखाई देते हैं तो इसका मतलब सफेद रोली की समश्या शुरू हो गई है और उसमें किसान भाईयों को चाहिए कि वो तुरंत रिडो मिल MZ जो वेटेबल पाउडर होता है उसकी 2 ग्राम पर 30 लिटर पानी की मातरा के हिसाब से उसका छिड़काव करें और इसमें पानी की मातरा किसान भाई दोस्तों से तीन सो लिटर पर की एकड़ की हिसाब से रख सकते हैं उसके अलावा जर फिर भी बिमारी की समश्या दिखाई देती हैं पंदरा दिन के बाद रेड़ो मिलका या मैंको जेव का एक स्प्रे दो ग्राम पर 30 लिटर के हिसाब से किसान भाई कर सकते हैं दूसरी समश्या जो तना गलन की सर्चों में आती है तो जो बिमारी है या आमतों पर 70-80 दिन के अवस्ता में सुरू होती है जो किसान भाई पिछले कई सालों से तना गलन की समश्या अपने खेतों में मैसूस कर रहे हैं उन्हें चाहिए कि वो 70-80 दिन की अवस्ता पर फसल के 0.05 से 0.1 प्रतिसत का गोल जो है कार्बेंड इजियम का वो 200 से 300 लिटर पानी में वड़ा कर अगर करते हैं तो तना गलन की समश्या से किसान भाई उसकी मुक्ति पा सकते हैं एक समश्या जो पछेती भी जाई जो अभी किसान भाई जो नौंबर में कर रहे हैं उसमें पेंटिड बग या जिसको जहारा या बगराडा भी कहते हैं धोलिया भी कहते हैं जिसमें पत्ते सफेद से हो जाते हैं सूखते हैं तो यह चितकबरा एक कीड़ा है जो आम तोर पर फसल की सुरू आत्ती 4-5 पत्ते की अवस्ता में नुक्सान करता है उसके लिए किसान वाईयों को चाहिए कि मेलाथियों 5% डस्ट का 8-10 किलो ग्राम का धूड़ा उतनी राख मिलाकर सुवे के समय करें जब पत्तों पर ओस्ट का गिलापन हो या अगर ज़्यादा प्रकौप हो तो उस अवस्ता में मेलाथियों 30C का 500 ml या डायमथियोंट का 400 ml परती एकड़ के हिसाब से 200-500 लिटर पानी में मिलाकर छिड़काओ करें अभी पच्छेती विजाई का भी कुछ समय है और आमतोर पर जो नोर्थ इस्टन स्टेट्स हैं उनमें किसानभाई अगर पच्छेती विजाई करना चाहते हैं तो वो पूसा की पूसा सरसो 25, पूसा सरसो 26, पूसा सरसो 27, पूसा सरसो 28 तथा NRC HB 101 जो DRMR भरतपूर की किस में उनकी विजाई कर सकते हैं